हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? आप सभी लोग नवरात्रि खूब एंजॉय कर रहे होंगे। हाँ, पहले जैसी एंजॉय नहीं कर पा रहे हैं, बट आप अपने पेरेंट्स के साथ, ब्रदर सिस्टर्स के साथ इस नवरात्रि को कुछ अलग तरीके से मना रहे होंगे। इन सभी मेमोरीज़ को कैप्चर करके रखना, क्योंकि ये मेमोरीज़ हमेशा याद रहेंगी। ठीक है, आइए आज हम सिटी और विलेज लाइफ को कंपेयर करते हैं कि सिटी में लाइफ कैसे होती है और विलेज में लाइफ कैसे होती है। आइए हम कंपेयर करते हैं। What do you think the differences and similarities are between life in the city and life in a village? आप क्या सोचते हैं, क्या डिफरेंसेस होंगे या क्या सिमिलरिटीज़, समानताएं होंगी सिटी की लाइफ में और विलेज की लाइफ में? क्या लगता है आपको? Do you think it is better to live in the city और इन the village? आपको क्या लगता है, सिटी में रहना ज़्यादा बेटर है या विलेज में रहना ज़्यादा बेटर है? क्या लगता है आपको, कहाँ रहना ज़्यादा बेटर है? चलो अपने अपने आंसर बता देना अपने पेरेंट्स को, ठीक है? फिर एंड में क्या होता है हम सर्वे के थ्रू देखेंगे। Conduct a survey on the pros and cons of living in a city and living in a village as the questions below. Think of two or more questions and add them to the questionnaire. आपको जो भी अच्छाइयाँ हैं, बुराइयाँ हैं, ये दोनों ही इस सर्वे से पता चल जाएगी। ये जो क्वेश्चंस दिए हैं उससे पता चल जाएंगी। यदि आप चाहें तो एक दो क्वेश्चन इस क्वेश्चनेयर में और ऐड कर सकते हो, ठीक है? तो हमारा क्वेश्चनेयर क्या है? Is there a school? If yes, does it have a proper building and a good facilities? यदि आप विलेज में रह रहे हैं तो क्या वहाँ स्कूल है? यस, यदि है तो क्या अच्छी बिल्डिंग और अच्छी फैसिलिटीज़ हैं आपके गांव में? हाँ या नहीं में आंसर देना है। एक साइड सिटी लिखेंगे और एक साइड विलेज। अब सिटी की बात करें, अभी हमने विलेज के साइड यस लिख दिया और अच्छी बिल्डिंग है, गुड फैसिलिटीज़ हैं, है या नहीं है, आपको उसमें यस या नो राइट करते जाना है। अब दूसरी साइड जहां आपने सिटी लिखा है वहाँ पर same question, is there a village, is there a school, क्या वहाँ स्कूल है? तो ऑफकोर्स सिटी में तो स्कूल होता है, यस राइट करेंगे। क्या स्कूल में अच्छी फैसिलिटीज़ और प्रॉपर बिल्डिंग है? लिखो यस या नो। अब सेकेंड क्वेश्चन, विलेज के side, how far is the nearest school from your home? आपके होम से, घर से सबसे पास की स्कूल कौन सी है? कौन सी है भाई? उसका नाम लिख दो। ऐसे ही सिटी में देखो, यदि जिसका सिटी में भी घर है वो यहाँ पर लिख सकता है कि आपके घर से सबसे पास की स्कूल कौन सी है। How do the children get to the school? अब यहाँ पर जो आपके घर के पास स्कूल है वहाँ बच्चे स्कूल कैसे पहुँचते हैं? यदि आप विलेज में रहते हैं तो वहाँ राइट कर दीजिए कि पैदल जाते हैं। यदि सिटी में रहते हैं तो वहाँ राइट कर दीजिए कि बस से जाते हैं, पर्सनल व्हीकल से जाते हैं, जैसे भी जाते हैं, ठीक है, वहाँ राइट कीजिए। Then is there a library nearby where people get can get books to read? क्या आपके घर के आसपास कहीं लाइब्रेरी है जहाँ से लोग बुक्स पढ़ पाएँ, रीड कर पाएँ? है तो यस लिखिए, नहीं है तो नो लिखिए। Is there regular electricity and a water supply? क्या आपके यहाँ पर रेगुलरली इलेक्ट्रिसिटी आती है और वाटर सप्लाई भी रेगुलर होता है, पर डे पानी भी आता है और रोज़ बिजली भी आती है, इलेक्ट्रिसिटी भी प्रॉपर सप्लाई होती है? राइट there yes या no. What do people do in their free time? Village में फ्री टाइम में लोग क्या करते हैं और सिटी में फ्री टाइम में लोग क्या करते हैं? ज़रा दोनों बॉक्सेस में राइट करें आप। क्या करते हैं? विलेजेस में बूढ़े लोग गांव के ओटलों पर बैठकर बात करते हैं और क्या करते हैं? सुबह शाम घंटी लेकर घंटी बजाते हुए निकलते हैं ना, और हर घर से जो भी कोई दान देता है उसे मंदिर में ले जाकर रख देते हैं। अब सिटी में लोग फ्री टाइम में क्या करते हैं? या तो क्रिकेट ग्राउंड पे खेलते हैं या जॉगिंग करते हैं या उनको जो भी चीज़ें अच्छी लगती है, उनकी हॉबीज़ होती है, वो करते हैं। तो आप अपने अकॉर्डिंग लिख सकते हैं। Seventh question, are there film theatres nearby? क्या यदि आप गांव में रहते हैं तो आपके घर के आसपास थिएटर्स हैं? यदि विलेज सिटी में रहते हैं तो भी आप वहाँ पर टिक करेंगे कि आपके घर के आसपास थिएटर हैं। Do the people celebrate festivals only with their immediate family और with local people as well? क्या आपके आसपास रहने वाले लोग फेस्टिवल्स, त्यौहार मनाते हैं? अभी कोरोना की बात नहीं कर रहे हैं, हमेशा की बात कर रहे हैं। क्या वो लोग एकदम क्लोज फ्रेंड्स के साथ मनाते हैं सिर्फ, या जितने भी लोकल पीपल होते हैं, जैसे हम गणगौर मनाते हैं ना, तो पूरा की पूरा गांव गणगौर मनाता है। नवरात्रि मनाते हैं तो पूरा मोहल्ला नवरात्रि मनाता है, पूरा गांव नवरात्रि मनाता है। पर सिटी में ऐसा होता है क्या? जो भी आपके आंसर्स हैं वहाँ पर राइट करेंगे।
What do most adults do for a living? गांव में जितने भी एडल्ट्स होते हैं, 18 प्लस होते हैं, जितने भी 18 इयर्स प्लस लोग होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, क्या काम करते हैं? गांव में क्या काम करते हैं, सिटी में क्या काम करते हैं? आपके पास दो ब्लॉक्स तो हैं, राइट करते जाइए। Do you prefer village life और सिटी लाइफ? ये लास्ट क्वेश्चन आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सी लाइफ को प्रिफर करते हैं, कौन सी लाइफ को पसंद करते हैं। क्या आपको गांव में रहना पसंद है या सिटी में रहना पसंद है? यदि गांव में रहना पसंद है तो विलेज साइड लिखिए, और यदि सिटी में रहना पसंद है तो आपने सिटी का कॉलम बना रखा है, वहाँ पर लिखिए। चलिए राइट कीजिए। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर ए। यदि आप इसमें चाहें तो कुछ और क्वेश्चंस भी ऐड कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बी है, now write a comparative report on the results of your survey. अब ऐसी कंपेरेटिव रिपोर्ट तैयार कीजिए। कैसी कंपेरेटिव रिपोर्ट तैयार कीजिए कि मेक टू कॉलम्स जो हम ऑलरेडी बना चुके हैं, one for the city and one for the village. हाँ, हम ये भी बना चुके हैं। राइट द प्रोज यानी प्रॉस्पेरिटी एंड कॉन्स यानी problems of living in a city और अ विलेज। वो हम लिखते आए हैं कि यदि सिटी में क्या-क्या अच्छी चीज़ें होंगी और क्या प्रॉब्लम्स आएंगी, विलेज में क्या-क्या अच्छी चीज़ें होंगी, क्या-क्या प्रॉब्लम्स आती हैं। इन्हीं कॉलम्स में आप आगे बढ़ाते जाइएगा। Calculate the number of prosperity against the number of cons and give your opinion on whether it is better to live in a city or in a village. अब जितनी प्रॉब्लम सिटी में आती है वो कंपेयर करो और जितनी विलेज में आती है वो कंपेयर करो। तो प्रॉब्लम ज़्यादा आती हैं या फिर अच्छाइयाँ ज़्यादा हैं, दोनों में कंपेयर करके देखो कि सिटी में रहना ज़्यादा बेटर है या विलेज में रहना ज़्यादा बेटर है। इसमें आप पॉल्यूशन को भी ऐड करोगे, सिटी के पॉल्यूशन को, विलेज के पॉल्यूशन को। जब आप विलेज में रहते हो तो 10 लोग आपकी मदद करने के लिए आगे आते हैं, पर यदि आप सिटी में रहते हो तो वहाँ ऐसा नहीं हो पाता है। बड़ी-बड़ी सिटीज़ की बात कर रहे हैं, टाउन्स की नहीं। कसरावद एक टाउन है, not a village, not a city, ठीक है। तो ऐसे आप कंपेयर करें, कंपेरेटिव रिपोर्ट तैयार करें। एक साइड सिटी लिखिए, एक साइड विलेज लिखिए, अच्छाइयाँ और बुराइयाँ लिखिए और आप बताइए कि सिटी में रहना ज़्यादा बेटर है या विलेज में रहना ज़्यादा बेटर है। Using the information in the report, ये आपने रिपोर्ट तैयार की, इसके ऊपर एक प्रेजेंटेशन तैयार करें। जहाँ कहीं आप रहते हैं उस एरिया की प्रेजेंटेशन तैयार करें, उस एरिया में कैसे आप लोग रहते हैं। You can include images, आप इमेजेस भी तैयार कर सकते हैं, पेस्ट कर सकते हैं। And words spoken by the people you have interviewed to make your presentation interesting. अब एक आप प्रॉपर प्रोजेक्ट तैयार करें, एक रिपोर्ट तैयार करें, ये सभी को बनानी है, ठीक है। ये प्रोजेक्ट रिपोर्ट आप सभी को बनानी है।
इसमें आप आप जहाँ रहते हैं वहाँ की अच्छाइयाँ लिखेंगे, आसपास की कुछ पिक्चर्स भी आप पेस्ट कर सकते हैं, आप लोग ड्रॉ भी कर सकते हैं उन पिक्चर्स को इस रिपोर्ट में, एक फ़ाइल बनाना प्रॉपर, ठीक है। और आसपास के लोग कैसी बातें करते हैं, कैसे लोग रहते हैं, आपके आसपास थिएटर्स हैं नहीं हैं, कितना शांत वातावरण है, कौन सा मंदिर है, ये सारी चीज़ें आप उस रिपोर्ट में राइट करें। आप वहाँ रहते हैं तो आपको क्या अच्छा लगता है, क्या अच्छा नहीं लगता है, इन सब चीज़ों को आप वहाँ पर राइट करेंगे, ठीक है। और एक प्रेजेंटेशन तैयार करेंगे, वहाँ के आसपास कुछ इंस्पायरिंग लोग होंगे, उनका इंटरव्यू लेंगे और उसके भी कुछ लाइंस वहाँ पर आप राइट करेंगे। I hope कि आप इस प्रोजेक्ट को बहुत अच्छे से लिखेंगे, बहुत अच्छे से बनाएंगे। आप चाहें तो मुझे आप इसे पर्सनली भी भेज सकते हैं या ग्रुप पर भी सेंड कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रोजेक्ट को आपको कंप्लीट करना है। आज फ्राइडे है, आपके पास थ्री डेज़ का टाइम है, मंडे तक आप इस प्रोजेक्ट रिपोर्ट को मुझे सेंड कर सकते हैं। ओके, आइए हम नेक्स्ट पेज को देखते हैं क्या है। नेक्स्ट पेज है प्रॉब्लम सॉल्विंग, लाइफ स्किल पे डिपेंडेंट है ये हमारी। अब कोई एक प्रॉब्लम में है और आप इसकी प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करते हैं, यदि आप इसकी प्लेस पे होते तो क्या करते। Medha has a younger sister called Sakshi. Medha की एक छोटी बहन है जिसका नाम है Sakshi. Sakshi goes to the park with Medha every day. Sakshi Medha के साथ रोज़ पार्क में जाती है। But she is very shy, पर बहुत शर्मीली है Sakshi. And does not play, ना तो वो बच्चों के साथ खेलती है और talk to other children in the park, ना तो खेलती है ना बात करती है। Sakshi stays quietly next to Medha all the time. Sakshi हमेशा मेधा के सामने, मेधा के आगे पीछे रहती है और एकदम चुपचाप खड़ी रहती है। Medha's friend sometimes make fun of her sister. Medha के फ्रेंड अक्सर या कभी-कभार उसका फन, मजाक बना देते हैं। किसका? साक्षी का। What should Medha do? Medha ने क्या करना चाहिए? Should she ignore Sakshi and continue playing every day? क्या मेघा, मेधा ने साक्षी को इग्नोर कर देना चाहिए और अपनी प्लेइंग पे, खेलने पे ध्यान देना चाहिए रोज़, साक्षी पे ध्यान नहीं देना चाहिए? क्या मेधा ने should she leave her at home and go to the park alone? क्या उसने रोज़ साक्षी को घर पर छोड़कर जाना चाहिए और पार्क अकेले चले जाना चाहिए? या Should she tell their parents about her sister's behaviour, या उसे अपने पेरेंट्स को अपने सिस्टर के बिहेवियर के बारे में बताना चाहिए? आपको क्या लगता है? मेरे अकॉर्डिंग तो पहला रॉन्ग है, दूसरा भी रॉन्ग है और तीसरा करेक्ट है। और सोचिए क्या होना चाहिए। Should she encourage Sakshi to play and ask her friends to be nice to her? क्या उसने साक्षी को एनकरेज करना चाहिए खेलने के लिए, इंस्पायर करना चाहिए और उसके फ्रेंड्स को नाइसली बिहेव करने के लिए कहना चाहिए कि तुम साक्षी से अच्छे से बात करो? ये भी करेक्ट है। Should she stop going to the park and watch TV at home instead? क्या उसने पार्क जाना छोड़ देना चाहिए और उसकी जगह पर टीवी देखना चाहिए? ये तो बहुत ही गलत है। Think of two other ways in which Medha might deal with this situation. आप इनके अलावा दो और सिचुएशंस सोच सक, दो और पॉइंट सोच सकती हैं जो इस सिचुएशन में काम में आए। यदि आप होती उसकी प्लेस पे तो आप और क्या करते? दो और पॉइंट्स आप सोचकर बताएँ, इसमें राइट करें, ठीक है। बी क्वेश्चन है, imagine that your teacher has asked you to prepare and sing a song. सोचो कि आपके टीचर ने आपको सॉन्ग प्रिपेयर करने के लिए कहा है और गाना गाने के लिए कहा है। कल क्लास में आपका टर्न है गाना गाने के लिए। But you are not a very good singer, पर आप एक बहुत अच्छे सिंगर नहीं हैं। And don't remember the lyrics well, और आपको लिरिक्स यानी गाने के बोल भी अच्छे से याद नहीं हैं। What would you do, आप क्या करोगे? You can tick any number of options, आप किसी भी नंबर पे टिक कर सकते हैं क्योंकि सबके अपने अपने व्यूज़ हैं, ठीक है। Would you feel nervous and tell your teacher that you are unable to sing in front of the class? क्या आप नर्वस फील करोगे और आपके टीचर को कहोगे कि मैम सॉरी, हम, मैं गाना नहीं गा पाऊँगी क्योंकि मैं प्रिपेयर नहीं हूँ, इसलिए मैं क्लास के सामने गाना नहीं गा सकती। या फिर would you take it as a challenge, आप इसको चैलेंज के रूप में लोगे and prepare yourself to perform your best, और अपने आप को परफॉर्म करने के लिए, बेस्ट परफॉर्म करने के लिए प्रिपेयर करोगे। यदि मैं होती तो शायद यही करती, ठीक है। आप क्या करते, जो आपको ठीक लग रहा है उस पर टिक लगाना, मेरे अकॉर्डिंग मत चलना। Would you remain absent from school on that day, कि आप एबसेंट रहते उस दिन स्कूल में, जो कि अक्सर बच्चे करते हैं, but it is not a good option. Would you worry that your classmates would make fun of your singing, या फिर आप चिंता करते कि आपके क्लासमेट्स आपकी सिंगिंग का मजाक उड़ाएंगे जब आप अच्छा नहीं गाओगे तो, शायद।
पर हमें किसी और की चिंता नहीं करनी चाहिए। Would you focus on practicing for your performance and not bother about what others would say? ये भी करेक्ट है कि आप अपने प्रैक्टिस पे फोकस करते, अपने परफॉर्मेंस पे फोकस करते और बिल्कुल चिंता नहीं करते कि दूसरे लोग क्या सोचेंगे। बिल्कुल correct answer. Now sing your favourite song और poem in front of class. अब क्या करो, आपने सोच लिया अपना ऑप्शन, अब पूरी क्लास के सामने अपना फेवरेट सॉन्ग या फेवरेट पोएम गाओ। अब आप क्लास में तो हो नहीं, क्या करोगे आप? तो आप अपने पेरेंट्स या अपने ब्रदर सिस्टर के सामने बहुत अच्छे से एक गाना या पोएम गाकर अभी के अभी सुनाओगे। ओके, सी क्वेश्चन है, discuss with your classmate how we can overcome stage fright and nervousness. आपको अपने क्लासमेट के साथ डिस्कस करनी है कि स्टेज पर चढ़ते ही सबको डर लगने लगता है, नर्वसनेस होने लगती है, तो उस डर को कैसे ख़त्म किया जा सकता है। अब क्लासमेट्स तो आपके साथ है ही नहीं, तो आप किससे बात करोगे? आप अपने पेरेंट्स से बात करोगे या अपने फ्रेंड से बात करोगे फ़ोन पर, या अपने ब्रदर सिस्टर से बात करोगे। तो आप लोगों को जितना भी काम दिया गया है आप लोग करने वाले हो। एक तो रिपोर्ट तैयार करनी है, दूसरा आपको आपका फेवरेट सॉन्ग गाना है या पोएम गानी है, और तीसरा आपको अपने फ्रेंड्स के साथ बात करनी है कि स्टेज के फियर को कैसे ख़त्म किया जा सकता है। देखिए आज का जो वीडियो है बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप चाहें तो इसे बार-बार सुन सकते हैं, आप चाहें तो इस पे अलग-अलग रिपोर्ट्स तैयार कर सकते हैं, आप चाहें तो अपनी हॉबीज़ को बिना डरे, बिना किसी भय के जी सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं। So I think you will definitely do. Have a nice day to all. Have a happy day.